Corona virus से बचने के लिए पूरे देश में लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है ताकि भविष्य में बीमारी के खतरे को कम किया जा सके। इसी बीच इटली के शोधकर्ताओं ने बीमारी के बाद शरीर में antibodies को लेकर महत्वपूर्ण जानकारी दी। उन्होंने बताया कि कोविड नाइन्टीन इन्फेक्ट होने के आठ महीने बाद तक मरीज के खून में कोरोना के खिलाफ antibodies रहते हैं। मिलान के सैन राफेल अस्पताल ने बताया कि बीमारी की गंभीरता, मरीज की उम्र या किसी बीमारी की चपेट में आने के बावजूद ये antibodies खून में मौजूद रहते हैं। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि शरीर में कोरोना के खिलाफ antibodies बने रहने तक वायरस का खतरा कम हो सकता है। शोधकर्ता इटली के I S S national health institute के साथ मिलकर इस पर काम कर रहे हैं। स्टडी के लिए उन्होंने कोरोना वायरस के लक्षण वाले उन एक सौ बासठ पेशेंट्स को शामिल किया था जिन्हें पिछले साल पहली लहर के दौरान इमरजेंसी रूप में रखा गया था। इनके ब्लड सैंपल पहले मार्च और अप्रैल में लिए गए थे और इसके बाद जो लोग सर्वाइव कर रहे थे उनके ब्लड सैंपल नवंबर में दोबारा लिए गए। इनमें से करीब उनतीस मरीजों की मौत हुई थी। I S S के साथ साझा बयान में शोधकर्ताओं ने बताया कि कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद अगले आठ महीनों तक इन मरीजों के शरीर में बीमारी से लड़ने वाले antibodies पाए गए। इनमें से केवल तीन ही ऐसे मरीज देखे गए जिनके शरीर में लंबे समय तक antibodies नहीं थे। कोरोना वायरस से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को पाने के लिए बने रहें हमारे चैनल के साथ।